now we come to the question number two question number two is which of the following is a cold blooded animal cold-blooded animal cold-blooded animal यह आप लोग के लिए नया टोपिक है अचली दो टाइप के animals होते हैं एक तो cold-blooded होते हैं और एक warm-blooded होते हैं cold-blooded animals वो होते हैं जिनके hotter या colder जोनके body temperature होता है वो उनके बाहर में जैसा temperature है वो उसी के अनुसार उसके body temperature होता है जैसे जब सूरज जैसे साम में ढल जाता है तो फिर बाहर का temperature क्या हो जाता है थोरा सा cooler हलका गरम रहता है तो उसका body क्या हो जाता है तब उस तैम में cooler हो जाता है और जब फिर जैसे सुबह में फिर सूरज उकता है गर्मी होती है तो फिर उसके body का temperature फिर एक्दम warm हो जाता है मतलब cold-blooded animals वो होते हैं जिनके body का temperature बाहर के temperature पर depend करता है और warm word blooded animals जो होते हैं वो ऐसे animals जिनके own body का जो heat होता है चाहे वो बाहर में ठंडा हो गर्मी हो बरसात हो जैसा भी मौसम हो उनके body का temperature हमेशा ही गरमी होता है चाहे वो कैसा भी climatic condition हो ठीक है तो cold blooded animals वो है अब यहां पर question है कि इसमें से कौन सा cold blooded animal है frog eagle यह cat तो इसमें से answer क्या होगा frog okay now question number third which of this is not really a beer देखे हम लोग तो beer सुनते हैं लेकिन साथे चरिए नाम जैसे last में लग गया beer तो समझ गे सारा beer है लेकिन यहां पर तीन option है sun beer grizzly beer और यह है कौला बियर लेकिन इसमें से है कौला बियर जो है वो बियर नहीं ठीक है बियर्स की होती है वो eight species होती है ठीक है वी चार जैसे देखे हैं यहां पर आर्ट बियर्स की जो species है मैंने यहां पर नाम भी लिखा sun beer grizzly beer इसको यह grizzly beer जो है यह brown beer गया अंदर में आता है sloth beer polar beer पोलर बियर इस spectacly beer northern American black beer और giant pandas और asiatic black beers यह सब यह आठो species है यहां पर कौला बियर्स का यह जो है Australian animal और यह कौला बियर के नहीं है और क्वाला बीर जो है पेर पे रहते हैं ठीक है और यह काफी लेजी टाइप का एनिमल्स होता है